हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे ECS Czechia दो दो हज़ार चौबीस टी टेन की जो सीरीज चल रही है इसके नब्बे और आज के दिन के चौथे मैच के बारे में। यह मैच खेला जाएगा Bohemians versus CC versus Moravian के बीच मैच खेला जाएगा। मैच की टाइमिंग है साढ़े छः बजे स्टार्ट होएगा इंडियन टाइमिंग के अनुसार। डेट अट्ठारह जून 2024 आज ही की है। वेदर की बात करें तो वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखें, स्कॉट पेज फील्ड विनोर में मैच खेले जा रहा है, तो आज का इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक आर्टिफिशियल पिच है जिसके बिहेवियर में कुछ भी चेंज नहीं होता, सेम रहती है बैटर और बॉलर के लिए। एवरेज स्कोर की बात करें तो एवरेज स्कोर 110 से लेकर 120 का बनता है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो सात मैच इस वेन्यू पर हो चुके हैं, जिसमें से दो मैच जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम ने और पाँच मैच जीते हैं चेजिंग करने वाली टीम ने, यानी बैटिंग सेकंड वाली को इस वेन्यू पर एडवांटेज है। वीडियो पूरा देखना बिना स्किप करें ताकि आपको दोनों टीमों के बारे में सही से जानकारी हो जाए। पहली टीम है बोहेमियास बोहेमाइंस जिस सीसी, जिसने इस टूर्नामेंट में एक मैच खेल लिया और वह मैच जीत कर आ रही है, ठीक है। लास्ट मैच जो खेला उसके हिसाब से हमने बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग इलेवन सेट कर दिया। तो पहला प्लेयर है साहिल ग्रोवर, जिसने पहले मैच में तेईस रन की अच्छी पारी खेली, एक्सपीरियंस प्लेयर है और आपके लिए एक मस्ट पिक प्लेयर है। सिलेक्शन की बात करें सेवेंटी नाइन परसेंट इसका सिलेक्शन है। ओवरऑल रिकॉर्ड पैंसठ मैच में नौ सौ अट्ठाईस रन है, बीस की एवरेज से सोलह ओवर की गेंदबाजी, पाँच विकेट। उसके बाद जाहिद महमूद एक मैच खेला और तैंतीस रन की पारी खेली, विकेट कीपिंग के पॉइंट भी आपको प्रोवाइड करवाएगा। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें पैंतालीस मैच में पच्चीस की एवरेज से छः सौ इकतालीस रन, तो मस्ट पिक प्लेयर है और आपको इसको इग्नोर नहीं करना है। सिलेक्शन छियानवे परसेंट है। इसके बाद है सुजीब भुयान, जो आपको बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करेगा और स्टार्टिंग ओवर्स करवाता है। एसओ का मतलब स्टार्टिंग ओवर्स है, ठीक है। और पहले मैच में से सात रन की पारी खेली, दो ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया। ओवरऑल रिकॉर्ड भी बढ़िया है, चौहत्तर मैच में एक हज़ार पंचानवे रन है, तेईस की एवरेज से एक सौ छब्बीस ओवर की गेंदबाजी, चौपन विकेट लिए। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करता है, इसीलिए सीवीसी का एक बहुत बेहतरीन चॉइस है। सिलेक्शन की बात करें नाइन्टी टू परसेंट सिलेक्शन है। उसके बाद एक क्रांति वेंकट स्वामी, जिसने पहले मैच में चार रन की पारी खेली, नंबर चार पर बल्लेबाजी करते हुए। फर्स्ट बैटिंग में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सेकंड बैटिंग में आप इसको ड्रॉप कर सकते हो क्योंकि इतना टारगेट नहीं बना पाएगी सामने वाली टीम कि इसकी बैटिंग आवे। फर्स्ट बैटिंग में आप इसको मस्ट पिक समझना और सेकंड बैटिंग में आप इसको रोटेट कर सकते हो। ओवरऑल रिकॉर्ड तिरपन मैच में सात सौ निन्यानवे रन है, बीस की एवरेज से छः ओवर की गेंदबाजी, चार विकेट लिए। उसके बाद है हामिदुल्ला, जिसने कल के मैच में एक ओवर की गेंदबाजी कराई थी, लास्ट वाला ओवर जिसमें इसने दो विकेट लिए थे। बॉलिंग कंफर्म नहीं करा था, पार्ट टाइम के तौर पर एक्सपेरिमेंट के तौर पर बॉलिंग करवाई थी, ठीक है। ओवरऑल रिकॉर्ड आठ मैच में चौंसठ रन, सोलह की एवरेज से। इसके बाद निर्मल कुमार, जिसने भी कल के मैच में एक ही ओवर की गेंदबाजी कराई। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो पच्चीस मैच में उननब्बे रन है, पैंतीस ओवर की गेंदबाजी, तेरह विकेट। इसके बाद है कमलदीप सिंह, जिसने पहले मैच में दो ओवरों की गेंदबाजी कराई, जीरो विकेट लिया। आपको दो ओवरों की कंपलसरी गेंदबाजी दे रहा है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। सिलेक्शन की बात करें तो सिलेक्शन देखने को मिलेगा पैंतीस परसेंट। इसके बाद है वसीम सरदार खान, जिसने पहले मैच में बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं करी। ओवरऑल रिकॉर्ड चौबीस मैच में चौदह ओवर छः विकेट है। उसके बाद है अब्दुल फाद, जो स्टार्टिंग में एक ओवर डालता है और डेथ में एक ओवर डालता है और पहले मैच में दो ओवर की गेंदबाजी कराई, एक विकेट लिया। मैन बॉलर है और आपको विकेट टेकर गेंदबाजी प्रोवाइड करवाएगा, ठीक है। सिलेक्शन सत्तर परसेंट है।
ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें तो तैंतालीस मैच में इसने बहत्तर रन बनाए, बहत्तर ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए लगभग इसने 45 विकेट लिए। तो मैन प्लेयर है, आपको इग्नोर नहीं करना है। इसके बाद है रविंदर सिंह बिष्ट, जिसने पहले मैच में दो ओवर की गेंदबाजी कराई, जीरो विकेट लिए। ओवरऑल रिकॉर्ड इकतीस मैच में सत्तर रन, चौंतीस ओवर की गेंदबाजी, नौ विकेट। ठीक है, तो डेथ में गेंदबाजी करवाता है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। सिलेक्शन की बात करें तिरपन परसेंट इसका सिलेक्शन है। इसके बाद है इमामुल हक, जिसने पहले मैच में बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं करी। ओवरऑल रिकॉर्ड ग्यारह मैच में उन्नीस रन, एक ओवर की गेंदबाजी, जीरो विकेट। बेंच पर से कोई सा भी प्लेयर खेलता है तो सभी के स्टेट्स हमने लिख रखे हैं, आप वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हो। बात करते हैं दूसरी टीम मोरा वाइन्स की, जिसका पहला मैच अभी लाइव स्टार्ट हो गया, तो क्या परफॉर्मेंस रहती है और क्या बैटिंग ऑर्डर है उसके हिसाब से हम प्लेयरों को सेलेक्ट करेंगे। तो पहले मैं आपको सभी प्लेयरों का रिकॉर्ड बता देता हूँ। पहले बात करते हैं ओम शर्मा की, जिसने बारह टी टेन के मैच में तिरासी रन बनाए, नौ की एवरेज से उन्नीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए आठ विकेट लिए। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकता है, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। सिलेक्शन की बात करें, ओम शर्मा का 94 परसेंट सिलेक्शन और पहले मैच में टीम में इंक्लूड है, इसलिए अपन इसको सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद है प्रेम प्रकाश यादव, जिसने चौबीस टी टेन के मैच में चौपन रन बनाए, छः की एवरेज से अड़तीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए बारह विकेट लिए। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट करेगा, इसलिए इंपॉर्टेंट है। सिलेक्शन की बात करें, चौदह परसेंट सिलेक्शन और पहले मैच में इंक्लूड है टीम में। उसके बाद है शिवा दिरजा, जिसने आठ मैच में आठ की एवरेज से तीस रन बनाए, कुछ खास प्लेयर नहीं है। उसके बाद है विनेश, आठ मैच में पच्चीस रन, पाँच की एवरेज से। इसके बाद है अक्षय बाबू, जिसने आठ मैच में निन्यानवे रन बनाए, पंद्रह की एवरेज से टी टेन में। उसके बाद है अखिल विजयान, जिसने नौ मैच में चार रन बनाए, कुछ खास प्लेयर ये भी नहीं है। उसके बाद है जेमी सेमुअल, जिसने आठ टी ट्वेंटी टेन के मैच में बीस रन बनाए, दस की एवरेज से चौदह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए छः विकेट लिए। पहले मैच में इंक्लूड नहीं है, इसी वजह से अपन इसको सेलेक्ट नहीं करेंगे। उसके बाद लाल मोहन, जिसने तीन मैच में सात रन बनाए, चार की एवरेज से एक ओवर की गेंदबाजी कराई, जीरो विकेट लिए। उसके बाद चार्ली ट्रोटर, जिसने दो मैच खेले, एक रन बनाया। उसके बाद है कैटिन गुरांग, जिसने 25 मैच में आठ सौ सड़सठ रन बनाए, 108 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए इकतीस विकेट लिए। मैन प्लेयर है और पहले मैच में अपन इंक्लूड नहीं है टीम में, इसलिए अपन इसको सेलेक्ट नहीं करेंगे, लेकिन सेकंड मैच में इंक्लूड होएगा तो अपन इसको जरूर सेलेक्ट करेंगे। सिलेक्शन दो परसेंट है। इसके बाद है दिनुष्का सुंदरवान, जिसने तीन मैच में बारह रन बनाए, चार की एवरेज से टी टेन में। इसके बाद है तिलक कुमार, छः मैच में पाँच ओवर एक विकेट। इसके बाद है विशांत कुमार, चार टी टेन के मैच में पाँच रन बनाए, पाँच ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया। इसके बाद है पवन जायसवाल, जो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, तेईस डोमेस्टिक मैच में इसने छः सौ सोलह रन बनाए, तैंतीस की शानदार एवरेज से और तेरह विकेट लिए। बैटिंग और बॉलिंग दोनों से कंट्रीब्यूट कर सकता है और पहले मैच के बाद अपन को इस प्लेयर का आइडिया हो जाएगा। अगर बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा तो अपन इसको दूसरे मैच में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। सिलेक्शन सात परसेंट है। इसके बाद एक किरण दिवाकरण, जिसने छः मैच में अट्ठाईस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए सात विकेट लिए। अगर पहले मैच में इंक्लूड है तो इंपॉर्टेंट रहेगा। और सिलेक्शन की बात करें तो पहले मैच में शायद तक इंक्लूड नहीं है, इसलिए अपन इसको सेलेक्ट नहीं करेंगे। इसके बाद है यासिर, जिसने बारह मैच में पच्चीस रन बनाए, पच्चीस ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए सात विकेट लिए। इसके बाद है किशन कुंबले, जिसने पंद्रह मैच में पच्चीस रन बनाए, पचास ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए अट्ठारह विकेट लिए। तो यह एक इंपॉर्टेंट प्लेयर साबित हो सकता है और पहले मैच में प्लेइंग इलेवन में है, इसलिए अपन इसको सेलेक्ट करेंगे। सिलेक्शन मात्र दो परसेंट है फिलहाल। इसके बाद है विनय मिश्रा, जिसने तीन मैच में सात रन बनाए डोमेस्टिक में। इसके बाद है प्रिंस कॉसवे, जिसने सात मैच में चौबीस रन बनाए, ग्यारह ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया। इसके बाद है सागर, मनप्रीत, अभिषेक, इनों के रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है तो इनमें से हम ढूंढने की कोशिश करते हैं अगर कोई खेला हो तो, ठीक है। बात करते हैं टीम की, जो जो इंपॉर्टेंट प्लेयर था अपन ने सभी को ले लिया इस टीम का। और दूसरी टीम का एक प्लेयर है, अगर पहले बैटिंग होती है तो कृति वेंकट स्वामी के साथ जाएंगे और अगर बॉलिंग होती है तो हामिदुल्लाह के साथ जाएंगे अपन, ठीक है। यह डेमो टीम आप सेव कर लो। डेमो टीम में कैप्टनसी की बात करें, सुजीत भुरियान कैप्टनसी का अच्छा चॉइस है। फर्स्ट बैटिंग में जेसन महमूद और सुनील ग्रोवर को भी आप बना सकते हो। जेसन महमूद सेकंड बैटिंग में भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि विकेट कीपिंग के पॉइंट भी आपको देगा। तो यह डेमो टीम आप सेव कर लो। डेमो टीम में फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिलेगी, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाए। हम टूर्नामेंट को पूरी तरह से कवर करते हैं, दिन के पाँच मैच होते हैं तो पाँचों के वीडियो बनाएंगे ताकि आपको किसी भी मैच में टीम बनाने में दिक्कत ना आवे, ठीक है। और इस मैच से रिलेटेड सारी जानकारी आपको टेलीग्राम पर मिलेगी, जैसे batting order, playing eleven, toss update और जो हमारी फाइनल टीम होती है वो। धन्यवाद।